हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है we Manifest channel में। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। गाइस, आज हम बात करने वाले हैं कि आपको वाइट कलर के फैदर्स क्यों दिखते हैं। अगर आपको भी वाइट कलर के फैदर्स दिखते हैं तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, एंजल हमें बहुत सारे तरीक़ों से मैसेजेस देने की कोशिश करते हैं और इनमें से बहुत कॉमन तरीका है फैदर्स। गाइस, हर तरीके के फैदर का अपना ही एक सिंबल होता है, अपना ही एक मैसेज होता है। अगर आपको हर कलर के फैदर की इन्फॉर्मेशन है तो आप उसको अपनी ग्रोथ में अच्छे से यूज़ कर सकोगे। तो फाइनली अब हम बात करने वाले हैं कि आपको वाइट कलर के फैदर्स क्यों दिखते हैं। जो सबसे पहला मीनिंग है गाइस, आप में से बहुत से लोगों ने अपने किसी करीबी को रिसेंटली अगर खोया है तो वाइट कलर का फैदर दिखना बहुत ही कॉमन है। और गाइस, इस फैदर का दिखने का मतलब ये है कि अब वो एकदम सही जगह है, वो अच्छे हैं, वो आपको देख रहे हैं, आपके साथ हैं, आपको ब्लेसिंग दे रहे हैं और वो चाहते हैं कि आप ज़िंदगी में आगे बढ़ें, खुश रहें। अब हम बात करते हैं दूसरे मीनिंग की, जो कि है कि आपको एंजल्स मैसेज देना चाहते हैं। गाइस, जब भी आपको फैदर दिखे तब आप एकदम पे अटेंशन हो जाएं। अगर आप कुछ दिनों से कुछ सवाल अपने आप से कर रहे हो और उसका जवाब आपको नहीं मिल रहा है तो ये एक तरीके का क्लू है। आपको अपने अपने आप से पूछना है कि इसका क्या जवाब हो सकता है। जो भी आपके मन में सवाल चल रहे हैं उसका क्या जवाब हो सकता है, आपको क्या करना चाहिए। तो गाइस, ये एक तरीके का क्लू है जो एंजल्स आपको देना चाहते हैं कि आप अपने अपने मन से पूछें कि आपका मन क्या कहता है, आपको क्या करना चाहिए, क्या सही है, क्या जवाब है आपके सवालों के। अब हम बात करते हैं तीसरे मीनिंग की। गाइस, अगर आप रिसेंटली किसी चीज़ से अपसेट हो या फिर आप डिसअपॉइंटेड हो तो ये एक तरीके का साइन है जो एंजल्स आपको देना चाहते हैं। कह, वो आपको कहना चाहते हैं कि आप उस चीज़ को लेके अपना मन छोटा ना करें, डिसअपॉइंट ना हो, अब चीज़ें बेटर होंगी, टाइम लगेगा बट बेटर होंगी। अगर आप अपने पास्ट में ही बैठे रहोगे, पास्ट में जो हुआ उसके बारे में सोचते रहोगे, रिग्रेट करते रहोगे तो आपकी लाइफ चेंज नहीं होगी। तो आपको अपने पास्ट को पीछे छोड़ना होगा, अपने फ्यूचर के बारे में सोचना होगा। और एंजल्स आपको कहना चाहते हैं कि फ्यूचर आपका बहुत अच्छा होगा अगर आप अपने पास्ट के बारे में ना सोचें, अपने एफर्ट्स लगाएं नई नई चीज़ों के लिए, आगे बढ़ने के लिए अपने ऊपर वर्क करें।
अब हम बात करते हैं फोर्थ मीनिंग की, जो कि है आपकी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के रिलेटेड। गाइज, जो बर्ड्स होते हैं ना, वो कनेक्टेड होते हैं डिवाइन से, स्पिरिट वर्ल्ड से, और white feather एक तरीके का साइन है जो आपको बताना चाहता है कि आप ना अटेंशन नहीं दे रहे हो अपनी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के लिए, आप चीज़ों को टाल रहे हो, आप अपने आप की ग्रोथ नहीं कर पा रहे हो स्पिरिचुअली, तो आपको इसके ऊपर वर्क करना होगा। आपको चीज़ों के लिए टाइम देना होगा, अपने स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के लिए टाइम देना होगा, अपने आप के लिए टाइम देना होगा, काम के लिए देना होगा, हर चीज़ के लिए देना होगा। बट कहीं ना कहीं जो आपकी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट है वो रुकी हुई है, तो उसके ऊपर आपको वर्क करना होगा। मैंने ऑलरेडी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के ऊपर काफ़ी वीडियोस बनाई हुई हैं, तो आप मेरे चैनल के ऊपर उस वीडियोस को देख सकते हो। अब हम बात करते हैं फिफ्थ मीनिंग की, जो कि है एक्शन। गाइज, होता क्या है कि जब आपको फैदर्स दिखे तो एंजल्स आपको कहना चाहते हैं कि आप ना चीज़ों के लिए एक्शन ले रहे हो, जो चीज़ें ज़रूरी हैं आपके लिए, जो आपको भी लगता है कि हाँ मेरे को ये करना चाहिए, इस चीज़ के लिए एक्शन लेना चाहिए, बट कहीं ना कहीं आप, आपको लग रहा है कि आपको कोई रोक रहा है। गाइज, आपको कोई नहीं रोक रहा है। एंजल्स आपको कहना चाहते हैं कि आपको कोई नहीं रोक सकता, आपने खुद को रोका हुआ है। तो आप उन चीज़ों के लिए एक्शन लें जो कि आपकी ग्रोथ में, आपके फ्यूचर में आपको हेल्प करें। अगर आपको कोई भी डिसीज़न लेना है तो आपको अपनी इंट्यूशन की सुननी है कि आपकी अंतरात्मा आपको क्या कहना चाहती है। अगर आपकी अंतरात्मा आपको अलाउ नहीं कर रही है कि ये चीज़ सही नहीं है तो ना करें, उसको चीज़ को छोड़ दें। बट अगर आपका मन कह रहा है कि ये चीज़ सही है पर फिर भी आप उस चीज़ के लिए एक्शन नहीं ले रहे हो तो ये गलत बात है। तो गाइज़, मैं आपको यही कहूँगा कि आप चीज़ों के लिए एक्शन लें। अब हम बात करते हैं सिक्स्थ मीनिंग की। गाइज़, क्या होता है कि जब भी आपको बार बार वाइट कलर का फेदर दिखे तो इसका ये भी मतलब हो सकता है कि आपका जो सोलमेट है ना, वो आपके आसपास है। हालांकि आप उस पर्सन को अभी नहीं जानते हो या फिर आपको उस पर्सन का नाम नहीं पता है, वो कैसा दिखता है, बट कहीं ना कहीं ये इशारा करता है कि आपका सोलमेट ना आपके आसपास है और इसके बहुत चांसेस है कि आप बहुत ही जल्द अपने सोलमेट को मिलोगे। लास्टली अब हम बात करते हैं सेवन्थ मीनिंग की, जो कि है गुड लक। गाइस, ये एक तरीके से ना आपको साइन दे रहे हैं ये फेदर्स, जो स्पेशली वाइट कलर का फेदर आपको साइन दे रहा है कि ये, ये गुड लक है आपके लिए और आप एकदम सही राइट पाथ पे चल रहे हो। अगर ऐसे ही आप अपने राइट पाथ पे चलते रहे तो बहुत ही जल्द आप अपनी लाइफ में अच्छे रिजल्ट देख पाओगे। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। आप मुझे बता सकते हो कमेंट करके कि आपको कौन से कलर का फेदर दिखता है। मैं बहुत ही जल्द उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। तो तब तक के लिए लव you all.